नमस्कार, इस वक्त हम रांची के होटवार के खेल मैदान में हैं और यहाँ पर कोचिंग का सी ग्रेड का क्लासेस चल रहा है।
सी डिप्लोमा।
हाँ चल रहा है। और हमारे साथ इस वक्त नुकुल टोप्पो हैं। नुकुल Toppo
Nupur Nupur Toppo.
Nupur Toppo Nupur Toppo आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले बताइए आप कि आपने फुटबॉल से आपने करियर शुरू किया, कहाँ कहाँ फुटबॉल खेलने का मौका मिला और किस स्तर तक खेलने का मौका मिला?
सबसे पहले तो thank you जो कि मुझे बोलने का ये मौका दिया, अवसर दिया। आ, सबसे पहले मैं स्टार्टिंग की थी अपने होम डिस्ट्रिक्ट से। वहाँ से मैंने खेलना शुरू किया था फुटबॉल का और फिर मैंने साई ज्वाइन की थी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ़ इंडिया में। फिर मैंने वहाँ से इंटरनेशनल खेला। फिर
होम डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है, कहाँ से आते हैं?
गुमला।
गुमला से आते हैं।
यस
गुमला में आपके कोचेज हैं रिजवान।
हाँ रिजवान अली वही मेरे कोच रहे हैं।
अच्छा
रिजवान अली सर मेरे पहले कोच रहे हैं। फिर मैंने साइन ज्वाइन साई ज्वाइन करा तो वहाँ पे सुशील कुमार वर्मा सर रहे सुनील कुमार सर रहे हमारे कोच।
अच्छा, इसके बाद फिर इंटरनेशनल खेलने का मौका कब मिला?
जब मैं साई में थी 2010 में मैंने इंटरनेशनल गेम पार्टिसिपेशन किया था और उसमें हमारा बांग्लादेश ढाका में हुई थी एशियन क्वालिफाई गेम।
क्या उसमें पोजीशन रहा था भारत का?
मतलब वो क्वालिफाई राउंड था तो हमारा क्वालिफाई नहीं कर पाई थी इंडिया उस टाइम पे।
भारतीय टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई।
क्वालिफाई नहीं कर पाई थी क्योंकि क्वालिफाई एक ही टीम होती है एशियन में तो एशिया में जितने भी कंट्री थी वो सभी आई थी छः कंट्री उनके बीच में हमारे ये मैच टूर्नामेंट हुआ था जिसमें हम सेकंड रनर अप रहे हैं लेकिन क्वालिफाई सिर्फ़ एक ही टीम में होती है।
हम्म। फिर इंडिया से खेलने का और कहीं मौका मिला?
नहीं उसके बाद तो मुझे मौका नहीं मिल पाया क्योंकि मेरी इंजरी हो गई थी।
इसका फिर उसके बाद फिर आपने करियर फिर कोच
आ, उसके बाद मैंने ऑपरेशन के बाद रिकवरी की फिर उसके बाद मैंने फिर खेलना शुरू किया तो मैं लास्ट गेम मेरा 2015 में थर्टी फिफ्थ नेशनल गेम्स रहा जो केरला में हुआ था।
इस केरला में मुझे मालूम है, केरला में मैं डी डी स्पोर्ट्स से कमेंट्री करने गया था।
यस
त्रिचूर में आप लोग का खेल हो रहा था, मैं डी डी स्पोर्ट्स से कमेंट्री कर रहा था।
हाँ यस त्रिचूर में हमारा यस
लेकिन भारतीय टीम की आपको झारखंड की बहुत पोजीशन वहाँ ख़राब थी, मणिपुर से बहुत बुरी तरह से पराजित हो गई थी भारतीय टीम, ये झारखंड टीम।
हाँ। यस तो उतनी अच्छी हमारी टीम नहीं हो पाई थी उस टाइम में हमारा शायद कैंप अच्छा हमें मिलता तो शायद हमारी टीम भी अच्छी हो सकती थी और हम अच्छे पोजीशन पे आ सकते थे तो हमारी इतनी अच्छी कैंप ही नहीं रही थी इसीलिए हम नहीं कर पाए थे।
हाँ, मुझे याद है मैं कमेंट्री कर रहा था डी डी स्पोर्ट्स से और वहाँ पर मणिपुर की टीम चैंपियन हुई थी, उड़ीसा को उसने पराजित, हाँ उड़ीसा को पराजित किया था।
यस यस उड़ीसा सेकंड रही थी।
तो चलिए अभी कैसा देखते हैं भारतीय टीम में नई नई लड़कियां आई अच्छा कर रही है।
हाँ।
अब अभी जो अंडर सिक्सटीन सैफ हो रहा है नेपाल में, वहाँ पे झारखंड की पांच लड़कियां खेल रही है।
यस यस हाँ।
अनुष्का कुमार ने हैट्रिक किया, और भूटान को बिल्कुल रौंद के रख दिया था। अभी बहुत अच्छा भविष्य लग रहा है झारखंड के बच्चियों का।
हाँ मतलब अभी झारखंड में जो स्पोर्ट्स को लेकर के, फुटबॉल कर को बेसिकली लेकर के अभी जो डेवलपमेंट हो रही है वो पहले से ज़्यादा बेटर है, अच्छी है, क्योंकि अभी बहुत सारी बच्चियाँ, पहले उस समय बहुत कम लोगों को मौका मिलता था इंटरनेशनल में मतलब खेलने का, और अभी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, जैसे अगर ये प्लेइंग है तो ज़्यादा से ज़्यादा झारखंड के बच्चे भी प्लेइंग में आ रहे हैं, तो ये बहुत खुशी की बात है हमारे लिए और हमारे लिए बहुत गौरव की बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ी हमारे झारखंड से आगे इंडिया टीम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
जिस तरह से हॉकी में बहुत आगे है झारखंड, और झारखंड की लड़कियाँ निक्की प्रधान ये ओलंपिक खेली है, सलीमा टेटे ओलंपिक खेली है, और चार पाँच लड़कियाँ अभी भी खेलती है भारतीय टीम में।
संगीता कुमारी।
संगीता कुमारी है और ब्यूटी डुंडुंग, अच्छे अच्छे खिलाड़ी आई हैं।
यस। हाँ ब्यूटी डुंगडुंग यस।
झारखंड ने हॉकी में बहुत अच्छा खिलाड़ी को दिया है, खास करके सिमडेगा, गुमला और खूंटी।
हॉकी
लेकिन फुटबॉल में उम्मीद करते हैं कि इसी तरह से लड़कियों का उभार होगा जिस तरह से हॉकी में आई है सामने।
हाँ, जिस तरह से मैं सोचती हूँ, जैसे हॉकी को प्रमोट किया जा रहा है वैसे ही फुटबॉल को भी आगे किया जाए, ताकि फुटबॉल में भी मतलब वो एबिलिटी है बच्चों में, करने की क्षमता है, बस सही प्लेटफॉर्म सही टाइम पे नहीं मिल मिलने के कारण वो मतलब कहीं ना कहीं इस चीज़ से वंचित हो जाती है और वो मतलब आगे नहीं बढ़ पाती है। तो
फुटबॉल में भी तो आवासीय सेंटर आपका गुमला है, हजारीबाग है, रांची है, एस एस पी एस है, तो बच्चों
तो वैसे जगह में अच्छे अच्छे क्वालिफाइड कोचेस दे और कोचेस मेहनत करे तो फिर वो बच्चे आगे तक बढ़ सकते हैं।
चलिए इसके बाद फिर हम अब आते हैं फुटबॉल के बाद आपने कैरियर को बदला और फिर अभी आप कोचिंग में आ गई है।
हाँ। यस, फुटबॉल के बाद मैंने स्कूलों में जॉब करी एज ए स्पोर्ट्स टीचर। फिर उसके बाद अभी मैंने 2023 में अभी khelo India सेंटर की जो स्कीम आई तो मैंने उसमें ज्वाइन की हूँ। तो अभी मैं khelo India सेंटर में अभी कोचिंग दे रही हूँ।
मान khelo India सेंटर झारखंड के लिए।
यस, अभी मैं रांची डिस्ट्रिक्ट में हूँ, मैं रांची डिस्ट्रिक्ट के लिए।
चलिए अच्छा चलिए चलिए बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं और तो लड़कियों के लिए कहा जाता है कि लड़कियों का भविष्य सिर्फ चौखट, घर के चौखट तक ही सीमित रहता था, लेकिन अभी लड़कियाँ बाहर आ रही है।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लड़कियाँ चाहे तो कुछ भी कर सकती हैं, अभी लड़कों से चार कदम आगे भी बढ़ सकती हैं लड़कियाँ, और बढ़ भी रही हैं हर क्षेत्र में। और स्पोर्ट्स के क्षेत्र में तो देखा जाए तो और भी ज़्यादा लड़कियाँ अभी इंटरनेशनल बॉयज़ से ज़्यादा, I think Jharkhand में बॉयज़ से ज़्यादा गर्ल्स इंटरनेशनल हुई हैं।
<laughs> बहुत अच्छा। मैं खुद जमी हूँ मगर जर्फ आसमान का है कि टूट कर भी मेरा हौसला चट्टान का है, कफस तो खैर मुकद्दर में खा मेरा मोहसिन, हवा में शोर अभी तक मेरे उड़ान का है।
हाँ। Yes,
उम्मीद करता हूँ कि आपके उड़ान का शोर हवा में गूंजती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।
thank you sir.